Student welcome once again. दोस्तों पिछली क्लास में हमने देखा ब्लॉक शियर फेलियर के बारे में, और ब्लॉक शियर फेलियर से पहले हमारे पास, मैं एक बार पूरा रिवाइज कर देता हूं आपको। देखो भाई, प्लेट की जो फेलियर हो सकती है वो शियरिंग में हो सकती थी, वो यील्डिंग में हो सकती थी, वो आपका रप्चर में हो सकता था। रप्चर का मतलब फ्रैक्चर होता है। और लास्ट जो फेलियर था जो केवल बोल्ट में हमने पढ़ा वो था ब्लॉक शियर फेलियर। मैंने आपको बार बार बताया कि ब्लॉक शियर फेलियर आपका नॉर्मली नहीं पूछा जाता है, लेकिन अगर पूछ लिया उसके आधारित आपके कॉन्सेप्ट, उसके आधारित थ्योरी, उसके आधारित फॉर्मूले, वो सब आपके जरूरी हो जाते हैं। फिर पढ़ना तो सब है, है ना, कुछ भी नहीं छोड़ना है, कुछ भी आ जाए। और मुझे नहीं लगता कि ब्लॉक शियर फेलियर में बहुत ज़्यादा लोड आपने डाला भी है दिमाग में, है ना, बहुत सिंपल सा आपने पढ़ा है। बस सवाल यह है कि बार बार जब देखते जाओगे ना उस फॉर्मूले को, एग्जाम से पहले भी अगर एक नज़र मार के जाए ना तो आपका काम बन जाएगा। और एग्जाम से पहले नज़र ये मार के जाओगे ना कि ब्लॉक शियर फेलियर कॉन्सेप्ट क्या था, एक शियरिंग प्लेन, एक टीयरिंग प्लेन, शियरिंग में यील्डिंग, मतलब कि एक शियर यील्डिंग, एक टेंशन यील्डिंग, इस तरह से हमने सारा की सारी बातें बताई। क्यों ब्लॉक शियर फेलियर आ रहा था, वो दो पॉइंट नॉट में लिखा था लास्ट में। ये सब बातें आपके एग्जाम से जुड़ी हुई हैं भाई, और एग्जाम से जब जुड़ी हुई हैं तो पढ़ के तो जाना चाहिए भाई। चलो जी, आज बात करते हैं, हमने कहा था आपसे कि अब हम आज पढ़ेंगे efficiency of joint, bolted joint. दोस्तों आज हम पढ़ेंगे कि हमारा जो बोल्ट ज्वाइंट है, आपने बोल्ट की स्ट्रेंथ निकालना सीखा, बियरिंग टीयरिंग, बोल्ट वैल्यू निकालना सीखा, ठीक है। उसके बाद आपने प्लेट की स्ट्रेंथ निकालनी सीखी, बियरिंग, सॉरी शियरिंग और रप्चर स्ट्रेंथ, यील्डिंग स्ट्रेंथ, वो सब चीजें देखी, कोई दिक्कत नहीं, ब्लॉक शियर स्ट्रेंथ देखा। आज हम बात करेंगे कि हमारा जो ज्वाइंट है, बोल्टेड ज्वाइंट, वो कितना दक्षता दे रहा है, कितनी एफिशिएंसी दे रहा है। एफिशिएंसी मतलब कितना दक्ष है अपने काम करने में, कितना एफिशिएंट है, दक्षता उसकी कितनी है। तो दोस्तों ध्यान रखिएगा, एफिशिएंसी ऑफ बोल्टेड ज्वाइंट के लिए क्या करना है हमको, इसके लिए हम बनाते हैं formula efficiency of bolted joint, efficiency of bolted joint या एफिशिएंसी ऑफ ज्वाइंट लिखो, क्योंकि पढ़ी तो रहे हम ज्वाइंट भी। एफिशिएंसी ऑफ बोल्टेड ज्वाइंट या ज्वाइंट लिखो, क्योंकि बोल्ट ही पढ़ रहे हैं तो बोल्ट की ही बात कर रहे होंगे भाई, दिमाग लगा ही सकते हैं। दोस्तों एफिशिएंसी ऑफ ज्वाइंट को हम सभी लोग जानते हैं, पिछली क्लासों में भी जब हम रिबेट पढ़ रहे थे ना, उस समय भी मैंने आपसे कहा था कि इसको हम ईटा से डिनोट करेंगे, ईटा, ईटा इस तरह से बनाएंगे। कुछ टेंशन नहीं लेना दोस्तों, कुछ टेंशन नहीं लेता। जैसे कि रिबेट में था ना, PS shearing strength, PB bearing strength और पीटी टीयरिंग स्ट्रेंथ, उन तीनों में से मिनिमम सबसे ऊपर में रखेंगे। कहने का मतलब है eta efficiency is equal to, सबसे पहले आपने निकाला होगा दोस्तों VDB, VDB। अब आप सोचेंगे वीडीबी क्या है, ये तो हमने सुना ही नहीं। डिजाइन स्ट्रेंथ ऑफ बोल्ट, दोस्तों वीडीबी निकालना मैंने बहुत अच्छे से आपको बताया, डिजाइन स्ट्रेंथ ऑफ बोल्ट। उसके बाद था टीडीजी, ध्यान से देखते रहेगा, टेंशन ना लें, टीडीजी। उसके बाद था दोस्तों टीडीएन, वेरी गुड। और उसके बाद था लास्ट में जो कि था टी, डी और बी। अगर आपको ध्यान हो, अगर आप ध्यान से दिमाग में थोड़ा सा गहनता से फोकस करें और जोर डालें तो आपको याद आ गया होगा कि इन सभी चीजों के बारे में हमने डिस्कस किया है। अगर मैं इसकी बात करूं तो design, design strength of bolt जो कि डिपेंड कर रहा था दो चीजों पर, एक था V D S B design shear strength of bolt और दूसरा था V D P B design bearing strength of the bolt. ये केवल बोल्ट की बात हो रही थी, लेकिन अगर आपको याद हो इसी को आप बोल्ट वैल्यू भी कह रहे थे। क्यों, क्यों बोल्ट वैल्यू कह रहे थे? क्योंकि दोस्तों ये हो या ये हो, ये केवल हम सिंगल बोल्ट के लिए कर रहे थे क्या? ये सारी की सारी केवल हम सिंगल बोल्ट के लिए कर रहे थे। कहने का मतलब है जो वीडीबी है वो हमारा डिजाइन स्ट्रेंथ ऑफ बोल्ट आया है, लेकिन एक सिंगल बोल्ट के लिए आया है। इसके लिए आया है, सिंगल बोल्ट के लिए आया है। इसलिए एक काम किया जाए ना, इसलिए एक काम किया जाए ना कि हम जब एफिशिएंसी निकालते थे तो एफिशिएंसी में तो एक बोल्ट की नहीं बात करते ना हम, आपको याद है ना शेयरिंग स्ट्रेंथ ऑफ बोल्ट, वहां पर नंबर ऑफ रिवेट जितना था उतना ही से मल्टीप्लाई करते थे, टीयरिंग में भी वन, बियरिंग में भी वन, इसलिए यहाँ पर तो कोई बोल्ट वैल्यू की बात होती नहीं थी। यहाँ पर होगी हमारे टोटल, टोटल जितना भी रिवेट है उसका शेयरिंग स्ट्रेंथ का, इसलिए हम यहाँ पर एन लिखना मुनासिब समझेंगे। यहाँ पर number of rivet, sorry number of bolt करना मुनासिब समझेंगे, समझना पड़ेगा। तो N times of V D B ये बहुत बढ़िया रहेगा। कॉमा टीडीजी, याद आ रहा आपको टीडीजी क्या है? चलो मुझे बताओ टीडीजी क्या लिखा था आपको, जल्दी बताओ कुछ फॉर्मूला, सारी बातें याद दिलाऊंगा यार, टेंशन काहे लेते हो, सब कुछ आपको याद दिला दूंगा मैं, आपको टेंशन ना लो। टीडीजी का याद करो जल्दी से दोस्तों, टीडीजी कुछ याद आ रहा हो तो बताइए। ग्रॉस सेक्शन यील्डिंग, अरे ग्रॉस सेक्शन यील्डिंग था F Y A G upon gamma M naught क्या, अरे F Y gamma F Y into A G upon gamma M naught क्या, अरे ऐसी तो किया था आपने, F Y gross area upon gamma M naught क्या, याद आ रहा है कुछ? टीडीजी ग्रॉस सेक्शनल यील्डिंग। और अगर मैं नेट सेक्शन रप्चर की बात करूं तो टीडीएन था क्या, 0.9, ऐसा था 0.9 F U into net effective area upon gamma M one, ये तो तुम्हारा क्या था, net section rupture. This is for net section rupture TDN, this is for the gross section yielding TDG। इन दोनों के लिए हमने स्ट्रेंथ निकालना सीखा था। इवन गामा एम नॉट का वैल्यू दोस्तों 1.1 था, 1.1 था। गामा एम वन जो निकालना था 1.25 था।
याद आ रहा है कुछ? और यही बात आपने टीडी टीडीबी में भी देखा था। टीडीबी का फॉर्मूला मैंने पिछली क्लास में आपको बताया। Design design sorry design block shear strength, ये क्या था दोस्तों? ब्लॉक शियर स्ट्रेंथ था। और इसके लिए दोस्तों वहां पर भी आपका एक फॉर्मूला, इसकी भी जरूरत पड़ी थी और इसकी भी जरूरत पड़ी थी। चाहे तो आप पिछला जो क्लास था दोस्तों उसमें थोड़ा सा करेक्शन करना, जहां पर करेक्शन कुछ नहीं करना, सब कुछ बढ़िया है। जहां पर आपका गैम, गामा एम नॉट यूज होगा किसमें, ध्यान से सुनो, टीडीबी में डिजाइन ब्लॉक शेयर स्ट्रेंथ में जहां जहां आपका गामा एम नॉट यूज हुआ होगा उसकी वैल्यू वहां पर 1.1 ही रखना है, कहीं पर भी जहां पर यूज हुआ है। और गामा एम वन की वैल्यू जो है 1.25 ही रहेगी, इसलिए बिल्कुल भी आपको घबराने की जरूरत नहीं है। कहने का मतलब है एफिशिएंसी ऑफ द जॉइंट के लिए फॉर्मूला के हम बहुत नजदीक आ चुके हैं। क्या सारी बातें आपको कंप्लीटली याद आ गई हैं? अरे बताओ जल्दी से, याद आ गई है? वेरी गुड। एक सेकेंड, हाँ एक सेकेंड।
ठीक है जी। चलो हाँ चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों ईटा की हम बात कर रहे थे। ईटा में सबसे पहले efficiency of the bolted joint के लिए आपको VDV design shear design strength of bolt, not shear, design strength of bolt, जिसमें एन का मल्टीप्लाई आपको करना बहुत जरूरी है। उसी से पता लगेगा आपको टोटली पूरे पूरे नंबर ऑफ रिबेट को लगा के, कहने का मतलब पूरे नंबर ऑफ रिबेट लगा के आपका तब काम होगा, है ना। और ये तो तुम्हारा टोटली स्ट्रेंथ हो गई हमारी, लेकिन दोस्तों टेंशन ये है कि स्ट्रेंथ ऑफ सॉलिड प्लेट कैसे लोगे आप। यहां से तो आपका ये क्या निकला, अगर मैं आपसे कहूं स्ट्रेंथ ऑफ सॉलिड प्लेट, तो स्ट्रेंथ ऑफ सॉलिड प्लेट के लिए क्या करना पड़ेगा आपको sir? Strength of solid plate है ना जो, वो आपकी टीडीजी से ही आती है, टीडीजी से ही एक्चुअली में पूरा का पूरा प्लेट जो है ग्रॉस यील्डिंग के हिसाब से उसको देखते हैं हम, और वो आता है F Y upon F Y into A G upon gamma M naught. अब आपको एक चीज का डाउट हो रहा होगा, ये क्या कर दिया सर, ये क्या कर दिया सर। और दोस्तों ये जो चीज है ना, इन तीनों में से, इन सभी में से भी जो मिनिमम होता है ना, इनमें से वही लिया जाता है आपका। ये है एक्चुअल तरीका, लेकिन मैं आपको पहले बेसिक फॉर्मेट तैयार कर देता हूँ। ये एक्चुअल तरीका है दोस्तों, लेकिन मैं बेसिक फॉर्मेट तैयार कर, देखो बेसिक फॉर्मेट क्या है। जब आप एफिशिएंसी निकाल रहे होंगे दोस्तों, एफिशिएंसी निकाल रहे होंगे तो स्ट्रेंथ ऑफ द, सबसे पहले हम निकालेंगे दोस्तों strength of the joint, strength of the joint, strength of joint सबसे पहले तो रहेगा स्ट्रेंथ ऑफ ज्वाइंट, और नीचे रहेगा स्ट्रेंथ ऑफ सॉलिड प्लेट।
नीचे रहेगा स्ट्रेंथ ऑफ सॉलिड प्लेट, ठीक है, वेरी गुड। और इंटू कर दोगे आप दोस्तों हंड्रेड, इंटू कर दोगे आप हंड्रेड। ये करना है जी, अरे ये करना है भाई, यही है तरीका, यही है। एक तरह से आपने लिखा strength of bolted connection, strength of bolted connection लिखो ज्वाइंट से जगह, चलो ज्वाइंट भी लिखोगे तो आप बढ़िया है। स्ट्रेंथ ऑफ बोल्टेड कनेक्शन में सारी जातें आ जाएंगी। Strength of bolted connection, strength of bolted connection, अब इधर देखो स्ट्रेंथ ऑफ बोल्टेड कनेक्शन, ठीक है, अपॉन में क्या लिखा आपने, स्ट्रेंथ ऑफ सॉलिड प्लेट। ये है फॉर्मूला दोस्तों। अब ये बहुत जेन्युइन फॉर्मूला आपका, इसके बिना नहीं हो पाएगा। ये आपका एफिशिएंसी निकालने के लिए, लेकिन आपका यहाँ पर कंफ्यूज दो जगह पर है। सबसे पहले स्ट्रेंथ ऑफ बोल्टेड कनेक्शन, भाई strength of bolted connection, strength of bolted connection कैसे निकालोगे, सवाल ये है, ठीक है ना, समझ रहे बात को। Strength of bolted connection, strength of bolted connection के लिए आपको क्या करना पड़ेगा दोस्तों, हमको कुछ नहीं करना है, हमको क्या करना है, जोन सब मिनिमम होगा ना, मिनिमम ऑफ, मिनिमम ऑफ। अब मैं ये बात बहुत अच्छे से आपको बता चुका हूं कि जब भी आप सब स्ट्रेंथ को बात करते हैं कि मेरी सामर्थ्य कितनी है, तो आप ज्यादा मत बताओ, ज्यादा बताओ अगर भविष्य में आपने लोड उसी हिसाब से लगा दिया तो गए ना। हो सकता है कि आपने बड़ा इन, पहले तो मैं लिख देता हूं minimum of N N V D B design strength of bolt, आपने बोला V T G V T N V B D, यही तो लिखा था मैंने यहाँ पर, T D G T D N, T G T D N, T D G, और दूसरा था दोस्तों टी डी एन, इसके अलावा भी कुछ लिखा था, ये तो लिखा था N V D V, T D G, T D N और टी डी वी, सारी चीजें है ना, हाँ ठीक है। इनमें से मिनिमम होगा जो।
तो ये तो हो गया दोस्तों आपका sorry strength of the bolted connection, VDB, TDG, TDN, VDF। अब आता है इनमें से मिनिमम, भाई ध्यान रखिएगा मिनिमम का क्या रोल है, आप मिनिमम पर दिखाओ, ये पहले भी कॉन्सेप्ट बता चुका हूं। अब आते हैं स्ट्रेंथ ऑफ सॉलिड प्लेट, जैसे वहां पर होता था रिबेट में स्ट्रेंथ ऑफ सॉलिड प्लेट। अब सॉलिड प्लेट की स्ट्रेंथ का मतलब है आपने कोई भी होल नहीं किया अभी प्लेट पे, तो भैया सॉलिड प्लेट आपका ये है, प्लेट मान लेते हैं, ये प्लेट थी आपकी, ये थी प्लेट, इस प्लेट का थिकनेस था, लेकिन यहां पर तो भैया सबसे ज्यादा जो खतरा है वो हम टीयरिंग में ही मानेंगे, ग्रॉस पूरे एरिया पर मानेंगे, तो पूरे ग्रॉस एरिया पर मानेंगे, एन वहां पर नंबर ऑफ बोल्ट है भाई, मैं बता दूंगा आपको। स्ट्रेंथ ऑफ सॉलिड प्लेट जो ऑलवेज जो होता है दोस्तों, यहाँ पर एक पॉइंट लिखूंगा, strength of solid plate always governed by yielding, लिख देता हूं मैं यहाँ पर solid plate, strength of solid plate लिख देता हूं मैं एक line, strength of solid plate always governed by, always governed by, खतरा जो रहेगा यील्डिंग का रहेगा, कहने का मतलब है यील्डिंग का ही रहेगा पूरे पूरे में। तो जब यील्डिंग का खतरा है तो यील्डिंग के हिसाब से ही देखो। अब यील्डिंग के हिसाब से तो आपको पता ही है कि यील्डिंग के हिसाब से कौन सी बात हो रही थी, टीडीजी की बात हो रही थी क्या यील्डिंग से, तो एक बात वही कर दो जी, क्योंकि वो भी तो प्लेट की स्ट्रेंथ है जी, ये भी तो प्लेट ही की स्ट्रेंथ निकाली थी, यहाँ पर भी तो बोर्ड का कोई लोचा नहीं था, तो काहे घबराते हो। तो कहने का मतलब है दोस्तों आपका हो जाएगा as a strength of solid plate आपका एक तरह से टीडीजी की तरह आएगा। कहने का मतलब जब आप स्ट्रेंथ ऑफ सॉलिड प्लेट की बात करेंगे एज अ टीडीजी की तरह आएगा, और टीडीजी में आप सभी लोगों ने देखा था yielding stress into gross area upon gamma M naught ही कर रहे थे आप, और गामा एम नॉट का फॉर्मूला भी आपको पता था 1.25, सॉरी 1.1 आप ले रहे थे। गामा एम नॉट तो मैंने पहले ही बता रखा है ना आपको कितना लेना है, 1.1, ये पहले ही बता रखा है आपको कि गामा एम नॉट जो है हमेशा ध्यान रखिएगा 1.1, और कभी गामा 1 लिया जाए तो 1.25 था वो है। तो ये बन गया हमारा स्ट्रेंथ ऑफ सॉलिड प्लेट के लिए फॉर्मूला दोस्तों, यही आपको यूज भी करना है जब भी आप न्यूमेरिकल करोगे तो इसी के बेस पर आपको काम करना है। तो ये था आपका दोस्तों क्या फॉर्मूला टीडीजे के लिए या स्ट्रेंथ ऑफ सॉलिड प्लेट निकालने का फॉर्मूला। एजी वही ग्रॉस एरिया होगा, एजी वही दोस्तों जो ग्रॉस एरिया पहले भी आप कर चुके हैं, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है। जी क्या है, ग्रॉस एरिया है, एफ आई यील्डिंग स्ट्रेस है, ठीक है।
Gross area of plate F I वही यील्ड स्ट्रेस है, हटा दो। दोस्तों यहाँ पर जो एन है वो एन होगा नंबर ऑफ बोल्ट से, जितने भी बोल्ट होंगे तो नंबर ऑफ बोल्ट होंगे यहाँ पर, जितने भी आपने बोल्ट लगाए होंगे तो नंबर ऑफ बोल्ट्स होंगे, ध्यान रखिएगा। इस तरीके से दोस्तों एफिशिएंसी हम निकाला करते थे। नेक्स्ट आते हैं अरेंजमेंट ऑफ बोल्ट। हमारा समाप्ति की ओर है, हम ध्यान रखेंगे हमारा जो चैप्टर है वो समाप्ति की ओर है, बोल्ट कनेक्शन, बस इसमें एसेंट्रिक वाला केस हमको सीखना है। नेक्स्ट हम सीख रहे हैं दोस्तों अरेंजमेंट। कहने का मतलब है आपने अभी जस्ट पहले एफिशिएंसी निकालना सीखा और एफिशिएंसी के लिए स्ट्रेंथ ऑफ द प्लेट या strength of the bolted connection upon strength of solid plate. Strength of bolted connection के लिए सबसे पहले V D, sorry V design strength of V D B निकाला, ध्यान रखिएगा वी डी बी, जिससे हमारा क्या निकला, जिससे हमारे पास ने देखा कि ये जो वी डी बी है इससे क्या निकला दोस्तों, डिजाइन स्ट्रेंथ ऑफ बोल्ट, लेकिन इनटू मल्टीप्लाई कर देंगे नौ से, टीडीजे आ गया, ग्रॉस सेक्शन यील्डिंग, टीडीएन आ गया, net section rupture, V D आ गया दोस्तों ब्लॉक शियर स्ट्रेंथ, तो खत्म हो गया इनमें से minimum. Strength of solid plate upon में करोगे F I into A G upon gamma M naught और M naught, gamma M naught का वैल्यू 1.1 इंटू 100 कर दोगे तो आपका हीट आ जाएगा। अब आते हैं अरेंजमेंट, जब आप देंगे तो arrangement of bolts, arrangement of bolts, bolts का अरेंजमेंट के बेस पर फॉर्मूले में क्या चेंज आने वाला है, चलिए पढ़ना बहुत जरूरी है। जिसमें आपने देखा होगा वहां पर भी पढ़ा आपने रिपीट में, चेन बोल्टिंग, चेन रिपीटिंग पढ़ा था कुछ, आपका याद आ रहा है? तो बस दोस्तों, by choosing the arrangement or different arrangement of bolt we can ensure the economy in design. सबसे पहला पॉइंट, सबसे पहला पॉइंट इन टेंशन मेंबर, ध्यान से सुनिएगा, in tension member our main aim to be, our aim aim should be the minimum reduction in the net area of the plate at the section at which it is carrying maximum force. ठीक है, तो दोस्तों हमारा ये कहनी रहता है, मेरा कहानी ये रहता है, अरेंजमेंट का मतलब ये है, एक तो इकोनॉमी का पॉइंट का भी फर्क पड़ता है और इकोनॉमी के चक्कर में हमें स्ट्रेंथ का फर्क, स्ट्रेंथ में कॉम्प्रोमाइज नहीं करना है। स्ट्रेंथ में कॉम्प्रोमाइज करने का मतलब है कि आप ऐसा बिल्कुल नहीं कर सकते कि आपका कि इकोनॉमी के चक्कर में आपका रप्चर हो जा रहा है नेट, क्योंकि टेंशन तो लोड आना ही है, नेट सेक्शन रप्चर आ रहा है, तो इसलिए हम कुछ ऐसा अरेंजमेंट देंगे जिससे कि ज़्यादा हमें फर्क भी ना पड़े, हमारा जो है स्ट्रेंथ भी मतलब कि बढ़िया रहे और आपका पैसा भी ना लगे। भाई आप सभी लोग तो जानते हैं Civil Engineering का सबसे मेन ऑब्जेक्टिव क्या होता है, किसी भी कंस्ट्रक्शन, किसी भी डिजाइन कर रहे हैं किसी भी चीज़ को, तो आपका सबसे पहला एम तो यही रहता है कि भैया स्ट्रेंथ, और दूसरा एम ये भी रहता है साथ में साइमल्टेनियसली इकोनॉमिक, है ना। तो चलिए फर्स्ट पॉइंट हम बात करेंगे अरेंजमेंट के बारे में। सबसे पहला वो होगा दोस्तों चेन बोल्टिंग।
इस प्रकार से चेन रिवेटिंग आप पढ़ रहे थे वैसे ही चेन बोल्टिंग भी आप पढ़ेंगे, बहुत ही आसानी। तो चलिए चेन बोल्टिंग में आप क्या देखोगे, देखो जरा, सब पढ़े हुए हैं आपने, ऐसा कोई बहुत बड़ी नई चीज़ नहीं सीखोगे आप, सब कुछ चीज़ें समझी हुई आपने। देखिए दोस्तों, इस फिगर को देखते हुए ही आप समझ जाओगे कि ये मैं क्या बना रहा हूँ, क्योंकि मैं इस पर ज़्यादा समय नहीं लगाऊंगा। समय इसलिए नहीं लगाऊंगा क्योंकि इस पर मैं बहुत पहले ही समय लगा चुका हूँ। आपको याद आ रहा है ये दो लाइन क्या दिखा रही है? अगर याद आ रहा है तो भाई बताओ, ये दो लाइन क्या दिखा रही है? नहीं याद आ रहा है, मैं बताता हूँ, तो याद आएगा नहीं, मैं बताता हूँ आपको। देखो ये दो लाइन क्या दिखा रही है, बल्कि एक काम करो, इस फिगर को मैं करता हूँ यहाँ पर बनाता हूँ, आप सही रहेगा। देखो ध्यान से दोस्तों, यहाँ पर आपको याद आ जाएगा अभी, टेंशन ना लो। एक प्लेट ये है और एक प्लेट ये है, दो प्लेट थी। एक बार एक बार मैं समझा ही देता हूँ आपको, क्योंकि दूसरी बार आपको जरूरत नहीं पड़ेगी। समझाया क्या, वैसे समझा तो रखा मैंने, लेकिन रिविजन करवा देता हूँ। ये फिगर आप किस हिसाब से बना रहे थे। दो ये प्लेट है, ये मेन प्लेट है, इन प्लेट को कनेक्ट किया जा रहा है। आप बट वेल्ड की बात कर रहे हैं, सॉरी बट ज्वाइंट की बात कर रहे हैं, ध्यान रखना। एक प्लेट आपने एक कवर प्लेट लगा दिया इसके ऊपर, और कवर प्लेट लगाने के बाद कुछ ऐसा देखा आपने, सब कुछ चमत्कार देखा आपने, ठीक है। ये इस तरह कहने का मतलब है दोस्तों, आप साफ साफ से देख रहे हैं कि ये दोनों प्लेट जो थी, एक ये वाला प्लेट और एक ये वाला प्लेट, ये मेन प्लेट है दोस्तों, है कि नहीं? दोनों मेन प्लेट हैं। और अगर आप ध्यान से देखें तो ये कवर प्लेट है। चलो लो, मैं इस पे लिख देता हूँ कवर प्लेट, इसको सी लिख देता हूँ, ये भी कवर प्लेट सी है। ये क्या है, मेन प्लेट है। एम लिख देता हूँ इसको, ये भी एम है। तो ये लाइन अगर आप ध्यान से देखें तो ये लाइन क्या दिखा रही है आपको कि ये कवर प्लेट को दिखा रही है दोस्तों कि यहाँ से आपकी कवर प्लेट अब शुरू हो चुकी है। एक केयरफुली समझता समझदार बन जाओ, है ना। और ये जो एक लाइन है, ये वाली लाइन, ये तुम्हारा सेंटर लाइन को दिखा रही है। अब आपने फील कर दिया होगा। कहने का मतलब, और ये लाइन क्या दिखा रही है कि यहाँ तक तुम्हारे मेन प्लेट का एंडिंग पॉइंट है। ये भी क्या दिखा रहा है कि मेन प्लेट का एंडिंग पॉइंट है। थोड़ा सा इधर जा रखा है, कोई बात नहीं, आप फील कर दोगे, ठीक है।
ये लो, अब तो सही है। तो ये आप समझ गए यहाँ से कि ये लाइन आपका क्या ड्रॉ करवा रहा है, ये चीज करवा रहा है, समझे जी, समझे। अब देखो बोल्टिंग का अरेंजमेंट मैं कैसे कर रहा हूँ, बोल्टिंग का अरेंजमेंट मैं कैसे कर रहा हूँ। एक बोल्ट यहाँ पर दोस्तों, एक बोल्ट यहाँ पर, एक बोल्ट यहाँ, अगेन एक बोल्ट यहाँ पर, एक बोल्ट यहाँ पर, एक बोल्ट यहाँ पर, एक बोल्ट यहाँ पर, एक बोल्ट यहाँ पर और एक बोल्ट यहाँ पर, एक बोल्ट यहाँ पर, एक बोल्ट यहाँ पर और एक बोल्ट यहाँ पर, ऐसे ही, ऐसे ही और ऐसे ही, ऐसे ही, ऐसे ही, ऐसे ही। फोर्स का डायरेक्शन अगेन आप देखते ही, आपको पता ही है फोर्स का डायरेक्शन जो दिखाया जाता है ना कि मेन प्लेट का ही फोर्स का डायरेक्शन होता है। ये देखो, तो कंप्लीट फील के साथ चीजों सम, चीजों को समझो कंप्लीट फील के साथ। अब देखो दोस्तों बारी आ गई है कि सेक्शन को डिवाइड करने की। तो चले सेक्शन को डिवाइड करने के लिए पहला ये सेक्शन आया आपका, ये इसको बोल दिया आपने सेक्शन नंबर वन। सेक्शन का नंबरिंग करना बहुत जरूरी है दोस्तों, ध्यान रखिएगा। आगे जब आप टेंशन मेंबर वाला चैप्टर पढ़ोगे ना तो वहां पर तो और मजा आने वाला है आपको। तो पहला सेक्शन ये बोल दिया आपने, ठीक है। सेकंड सेक्शन आप इसको कह दो, ये लो सेकंड सेक्शन हो गया जी। थर्ड सेक्शन आप इसको कह दो। इस सेक्शन लेने से क्या फर्क पड़ रहा है आपको देखना भी। थर्ड सेक्शन हो गया दोस्तों। अगर आप ध्यान से देखें इस फोर्स के बिहाफ पर ये वाला जो इस फोर्स के बिहाफ पर ये वाला फर्स्ट हो गया, इस फोर्स के साथ इधर वाले फोर्स के साथ ये सेकंड वाला हो गया और ये वाला थर्ड वाला हो गया। सेम कहानी, सेम कहानी, क्योंकि कई लोगों के दिमाग में ऐसा आना स्वाभाविक भी है कि सर आप इधर से क्यों नहीं लिए सेक्शन, ले सकते हो, कोई दिक्कत नहीं, आपकी मर्जी है। क्योंकि दोस्तों जो कैलकुलेशन मैं आपको इस तरह के पार्ट के लिए सिखाऊंगा सेम ही कहानी बनेगी जब मैं इस फोर्स इधर के फोर्स के लिए ये वाला, तो ये इसके लिए फर्स्ट वाला बन जाएगा, क्योंकि सबसे क्रिटिकल सबसे पहला तो इफेक्ट किसी भी करेगा ना ये टेंशन लोड, सेकंड वाला और ये फिर थर्ड वाला। कहने का मतलब है आप इधर के हिसाब से चलो या इधर के हिसाब से चलो, सेम टू सेम आपकी कहानी होने वाली, कोई फर्क नहीं पड़ेगा, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। आप अगर यहाँ से इसके बिहाफ पर देखते हैं सेम टू सेम इसके बिहाफ पर भी देख सकते हैं। समझ गए बात को? तो चलो मेरे हिसाब से चल लेते हैं। सबसे पहले दोस्तों मुझे एक चीज बताओ कि टीयरिंग स्ट्रेंथ कैसा आएगा इस प्लेट में। और तो कोई दिक्कत नहीं, और तो हटा दो आप, और तो हटा दो आप। जब आप शेयरिंग स्ट्रेंथ निकालोगे, टी डी जो शेयरिंग स्ट्रेंथ निकालोगे, V D B design strength of bolt, तो वो तो ठीक है, आपका number of the bolt line आ जाएगा, कोई दिक्कत नहीं। किसी भी सेक्शन पे जाओ आप, पहला दूसरा तीसरा, तो आपको क्या दिख रहा है, तीन ही दिख रहे हैं, उसमें तो दिक्कत नहीं है। लेकिन यहाँ पर देखो मैं इसलिए इसको सिखा रहा हूँ आपको, जैसे आपको निकालना हो टीयरिंग स्ट्रेंथ, मान लेते हैं आपको निकालना है टीयरिंग स्ट्रेंथ, क्योंकि जरूरत तो पड़ेगी भाई, क्योंकि जब आप एफिशिएंसी निकाल रहे होंगे, जब आप एफिशिएंसी निकाल रहे होंगे तो टी डी एन की जरूरत पड़ेगी हंड्रेड परसेंटली। तो चलिए देखते हैं टीयरिंग स्ट्रेंथ ऑफ बोल्ट कैसे निकाल, टीयरिंग स्ट्रेंथ कैसे निकालते हैं, निकालो जी टीयरिंग स्ट्रेंथ।
of main plate, obviously of main plate. Main plate का टीयरिंग स्ट्रेंथ निकाल रहे हैं, लेकिन दोस्तों टीयरिंग स्ट्रेंथ तो यहाँ पर अलग होगी, यहाँ पर अलग होगी और यहाँ पर अलग होगी। क्या समझ रहे हो? सबसे ज़्यादा जो खतरा है वो यहीं पर होगा, क्योंकि जब ये टीयरिंग लोड आ रहा है, टेंसाइल लोड, तो सबसे ज़्यादा खतरा तो इस सेक्शन पे है ना। तो चलिए अलग अलग सेक्शन पे देखेंगे हम कितनी स्ट्रेंथ है, वो आपको देखोगे। देखना बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट बता रहा हूँ, क्योंकि इसके बिना आप हंड्रेड परसेंटली श्योर शॉट हूँ मैं न्यूमेरिकल कर ही नहीं सकता, और न्यूमेरिकल करोगे भी तो गलत करोगे अगर आपने ये कॉन्सेप्ट नहीं सीखा तो, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट है। ये पहली बार शायद मैं सिखा रहा हूँ, पहली बार नहीं, रिवेट में तो सिखाया था लेकिन बोल्ट में। तो टीयरिंग स्ट्रेंथ ऑफ अगर मुझे प्लेट निकालना है मेन प्लेट का, तो यहाँ पर पहली सिचुएशन बनेगी, फर्स्ट सिचुएशन ए लिख रहा हूँ, पहली सिचुएशन बनेगी दोस्तों एट सेक्शन वन वन। हमें क्या निकालना है? टीयरिंग स्ट्रेंथ का मतलब टीडीएन निकालना है, ठीक है। हमें टीयरिंग स्ट्रेंथ वही है, एट सेक्शन रप्चर की बात हो रही है। तो एट सेक्शन पहला हमारा सिचुएशन रहेगा एट सेक्शन वन वन, तो वन वन सेक्शन पे निकालो, फर्स्ट सेक्शन जो, इसको बल्कि मैं डिनोट कर देता हूँ टी डी एन, और टी डी एन का मतलब किस पे, वन वन पे निकाल रहे हैं, वन वन लिख देता हूँ मैं, ये लो। दोस्तों फार्मूला तो आपको याद आ ही रहा होगा, क्या फार्मूला बताया था याद आ रहा है सर? याद आ रहा था, बताते हैं आप। 0.9 टाइम्स ऑफ एफ यू क्या, क्योंकि नेट सेक्शन रप्चर के हिसाब से चलता है, अल्टीमेट स्ट्रेस आएगा। और इवन आपको याद भी होगा कि यहाँ पर हम क्या लेते हैं, टीडीएन के फॉर्मूले में हम क्या लेते हैं दोस्तों, याद आ रहा है कुछ? तो टीडीएन के फॉर्मूले में हम लेते थे गामा एम वन का वैल्यू, और गामा एम वन का जो वैल्यू रहता था वो रहता था सर 1.25। याद आ रहा है कुछ? अच्छा, अब सवाल यह है कि हमने करना तो वही था कि हम प्लेट की बात कर रहे हैं, एरिया लेना हमें, एरिया के लिए आपको करना होता था बी माइनस एन डी वाला ही खेल करना है, लेकिन सवाल यह है कि कितना हम एन लेंगे कितना डी लेंगे, वो सवाल जरा बताओ। तो अगर आप ध्यान से देखें फर्स्ट सेक्शन में, फर्स्ट सेक्शन में अगर आप ध्यान से देखें दोस्तों, फर्स्ट फर्स्ट सेक्शन में तो आप क्या देख रहे हो, फर्स्ट वन सेक्शन में फॉर्मूला तो वही बनेगा, फॉर्मूला तो वही बनेगा दोस्तों कि B minus N D into T रहेगा, लेकिन नंबर ऑफ रिबेट कितना रहेंगे, सवाल ये है ना, नंबर ऑफ जो बोल्ट है, सॉरी नंबर ऑफ बोल्ट कितने रहेंगे, तो नंबर ऑफ बोल्ट कितने रहेंगे, ये जो है ना आपको फील हो रहा है कि बोल्ट लाइन है, ये क्या दिखा रहे हैं ना, ये बोल्ट लाइन है आपकी, जैसे कि एक बोल्ट लाइन ये हो गया, एक बोल्ट ये हो गया, लो दिखाई देते हैं, एक बोल्ट यहाँ पर हो गया, एक बोल्ट ये हो गया, हाँ, दूसरा बोल्ट इसी लाइन के नाम, ये बोल्ट आपको दिखाई दे रहा है, बोल्ट लाइन आप कह रहे हैं, इनको बोल्ट लाइन कह रहे हैं। क्या हो गया आपका थर्ड वाला, ऐसे यहाँ पर दिखा दो आप, देखो यहाँ पर दिखा दो आप, यहाँ पर दिखा दो आप, तीन दिखा दिया आपने। तो यहाँ पर सवाल यह है दोस्तों कि पहला जो सेक्शन है, फर्स्ट सेक्शन में आप किस तरह से tearing strength of the plate निकालोगे, तो यहाँ पर आपको क्या करना पड़ेगा, क्या रहेगा तरीका। वन वन सेक्शन में दोस्तों आपको कुछ नहीं करना है, बी माइनस को मैं दिखाता हूँ आपको, B minus two into D T करना है। तो फर्स्ट सेक्शन में आपका ऐसा आएगा काम, ठीक है। प्लेट की बात कर रहे हैं ना आप, तो B minus two D into T करना है दोस्तों, कुछ इस तरीके से करना है, समझे बात को। अच्छा ये बी क्या चीज़ है, बी आपके प्लेट की थिकनेस, मतलब कि ये जो बी है ना, यहाँ पर दिखा सकते हैं, इसकी चौड़ाई है, ये पूरा पूरी चौड़ाई है। कहने का मतलब वो दिया भी रहता है आपको, खैर। तो इसकी चौड़ाई हो गई आपकी मेन प्लेट का, और थिकनेस हो गई इसकी टी। तो बी माइनस ग्रॉस डायमीटर आपने लिखा बहुत बढ़िया ढंग से दोस्तों, कुछ इस तरीके से करना है। समझ आया नहीं आया? कुछ डाउट हो तो, डाउट का तो कुछ सीमा ही नहीं है कुछ इसमें। तो, तो zero point nine F E upon one point two five और बी माइनस चौड़ाई में से आपने निकाल दिया, B minus two D into three किया, आराम से निकल चुका है, कोई समस्या ही नहीं है।
चलो एक काम करते हैं दोस्तों, मैं है ना अभी इन चीज़ों को अभी एक काम करते हैं, अभी बस अरेंजमेंट समझो आप। इसमें जो है जब तक आप न्यूमेरिकल नहीं करोगे तब तक नहीं सीख पाओगे। इस पर न्यूमेरिकल कराऊंगा मैं आपको कि मैं आपको बता भी दूं फिर आपको समझ भी नहीं आएगा कि क्या क्या है। इस पर न्यूमेरिकल करते हैं फिर जाके आपको पूरा क्लियर हो जाएगा। Tearing strength of main plate किस तरह से निकालते हैं, क्योंकि उसमें आपका ऐसा नहीं है ना कि लोचा केवल टीडीएन का है, उसमें लोचा फिर वीडीवी का भी है, डिजाइन स्ट्रेंथ ऑफ बोल्ट, जिसमें वीडीपीबी का, वीडीएसबी का भी है। इसलिए मैं केवल यहाँ पर इसी को इसी पर रखता हूँ, चेन बोल्टिंग पर रखते हैं। तो पहला अरेंजमेंट क्या है, चेन बोल्टिंग है। दूसरा अरेंजमेंट जो है दोस्तों, दूसरा अरेंजमेंट जो है वो है डायमंड बोल्टिंग। दूसरा है डायमंड बोल्टिंग। वैसे अगर आपको थोड़ा सा भी याद होगा, जब मैं आपको रिबेट सिखा रहा था, मैं आपको बहुत अच्छे से आपको समझाया था कि डायमंड बोल्टिंग जो है ज़्यादा इकोनॉमिक और ज़्यादा एफिशिएंट होता है, और ये बात मैंने आपको बहुत अच्छे से समझाई भी थी क्यों होता है। सेम टू सेम वही लॉजिक आप यहाँ पर भी लगा सकते हैं दोस्तों। सबसे पहला सवाल कि ये जो लाइन क्या दिखा रही है, दोनों लाइन मुझे समझाने की ज़रूरत नहीं क्या है। उसके बाद एक सेंटर लाइन यहाँ दे दो कहीं, सेंटर लाइन भी क्या दिखा रहा है ये भी आपको पता है। अब आते हैं डायमंड बोल्टिंग दोस्तों। डायमंड में कुछ ऐसा ही कुछ ऐसा ही आ, काम रहता था क्या, ऐसा ही काम रहता था क्या, जैसे कि तीन आपने इधर लगा दिए, उसके सेंटर में लगा दिया, इन दोनों के सेंटर में लगा दिया, और एक यहाँ पर किनारे में लगा दिया। फोर्स का डायरेक्शन ये है दोस्तों। ऐसे ही सेम इसी के पैरेलल में, इसी के पैरेलल में, इसी के पैरेलल में, इन दोनों के सेंटर ऑफ ग्रेविटी पे, इन दोनों के सेंटर ऑफ ग्रेविटी पे, इसके बीचों बीच। तो ये कुछ ऐसा अरेंजमेंट था, याद है आपको डायमंड। और आप सभी लोगों को बता दें कि यहाँ पर सबसे क्रिटिकल सेक्शन जो मेन प्लेट के लिए होता है ये वन वन सेक्शन होता है, इसको बोलते हैं हम वन वन सेक्शन। और ये वाला जो सेक्शन था दोस्तों टू टू सेक्शन, वहां से देखो या यहाँ से देखो, बात तो एक ही, उधर से भी ये वन सेक्शन, ये टू सेक्शन, ये थ्री सेक्शन, टू हो गया। ये वाला जो सेक्शन है दोस्तों, ये वाला आपका थ्री सेक्शन, कौन सा सेक्शन हो गया, सेक्शन। और इवन मैंने बहुत अच्छे से आपको समझाया भी है कि बेटा जो आपका फर्स्ट सेक्शन होता है सबसे ज़्यादा क्रिटिकल होता है मेन प्लेट के लिए। कहने का मतलब है अगर मैं आपसे कहूँ मेन प्लेट, कहने का मतलब ये मेन प्लेट होती थी, कवर प्लेट होती थी। मेन प्लेट के लिए आपका क्रिटिकल सेक्शन कौन सा है, वन वन। और कवर प्लेट के लिए क्रिटिकल सेक्शन कौन सा है, वो थ्री थ्री, वो मैं वहाँ पर भी समझाया था, आप चाहे तो लिख सकते हैं। The critical section for the main plate this is the one one section, the critical section for the cover plate this is the three three section, लिख देना यहाँ पर। और साथ ही साथ मैंने ये भी बताया था आपको, नोट में कहीं पर लिख देना कि जो आपका डायमंड पैटर्न है this is the most efficient and most economical. कहने का मतलब है नोट में ही इस बात को लिख देना, डायमंड पैटर्न जो आपका है arrangement, diamond pattern most pattern is more economical, more economical भी है ये, और साथ ही साथ एंड एफिशिएंट, एफिशिएंट भी है। तो एक क्वेश्चन यहीं से आज आपका तैयार हो गया, एक क्वेश्चन यहीं से तैयार हो गया, इकोनॉमिकल भी है और एफिशिएंट भी है, ठीक है जी। तो आपने लिखा diamond pattern is the more efficient and economical because of the net area plate at the section one one is reduced by only one bolt hole and one section one one maximum, this is the force restricted. क्योंकि भाई जितना आप प्लेट में होल करोगे, जितना आप होल करोगे, छेद करोगे, उतना प्लेट की स्ट्रेंथ भी तो घट रही है ना, इसलिए यहाँ पर प्लेट की मजबूती बनाने के लिए केवल एक ही होल किया गया है। प्लेट का सबसे क्रिटिकल, सबसे ज़्यादा जो डर है वो यहीं पर है फटने का। यहाँ पर ज़्यादा होल किए, ज़्यादा बोल्ट के चक्कर में प्लेट फट सकता है, तो इसलिए वहाँ पर केवल वन ही किया है, इसीलिए इसको सबसे बेस्ट माना जाता है। और ये बात मैंने बहुत डिटेल में आपको रिबेट में ही बता रखी है, खैर आप समझ चुके हो। दोस्तों यहाँ पर आज की जो सभा है, जो एपिसोड है, इसमें हम केवल आज बात किए हैं अरेंजमेंट की। आज का जो ये क्लास का सबसे मेरा मेन जो औचित्य था, उद्देश्य था, वो आपको एफिशिएंसी समझाना था। उसके बाद एफिशिएंसी को निकालना कैसा है, नंबर ऑफ बोल्ट की जरूरत पड़ी यहाँ पर। उसके बाद स्ट्रेंथ ऑफ सॉलिड प्लेट के लिए आपको निकालना क्या है, किस बेस पे निकालते हैं, क्योंकि मैंने कहा है strength of solid plate always govern by yielding, बात आपको पता होनी चाहिए। उसके बाद केवल मामूली सी बात की है कि अरेंजमेंट कैसे होता है, या तो चेन अरेंजमेंट होगा, या तो चेन अरेंजमेंट होगा, चेन बोल्टिंग होगा, या तो आपका डायमंड अरेंजमेंट होगा। डायमंड पैटर्न जो है सबसे एफिशिएंट और सबसे स्ट्रेंथेबल भी माना जाता है, एक्सपेरिमेंटली भी देखा गया है और ये न्यूमेरिकली भी मैंने रिबेट वाले केस में आपको प्रूव करके बताया है। खैर अगले एपिसोड में इससे जुड़े हुए क्वेश्चन करेंगे हम, तो और ज़्यादा फील करोगे आप इन चीज़ों को, प्रूव करते हुए पाओगे। साथ ही साथ कुछ न्यूमेरिकल सॉरी कुछ इंपॉर्टेंट फॉर्मूले और हैं जिनको हम डिस्कस करेंगे अगले एपिसोड में। तो आज के एपिसोड को यहीं पर रखते हैं। Thank you very much, thanks to all.